Congress के लोग सिर्फ एक परिवार के बारे में सोचते हैं, भाजपा के लिए आप सब ही हमारा परिवार है। भाजपा का निरंतर प्रयास है कि हर परिवार की बचत को कैसे बढ़ाया जाए। आप याद कीजिए, Congress की सरकार जब थी तब दो लाख रुपए तक की इनकम पर भी टैक्स लगता था। यहाँ के लोग तो बराबर व्यापार दुनिया से जुड़े हुए हैं। दो लाख रुपए पर टैक्स लगता था कि नहीं लगता था? जरा जवाब दीजिए, याद कीजिए, Congress के जमाने में दो लाख रुपया पर टैक्स लगता था कि नहीं लगता था? ये मोदी के आने के बाद सात लाख रुपए तक एक नया पैसा टैक्स नहीं लगता है। मेरे मध्यम वर्ग के पैसे बचते हैं। दो हज़ार चौदह में सरकार बनने के बाद भाजपा ने direct tax में जो कमी की है, उसकी वजह से मध्यम वर्ग के जेब में 2.5 लाख करोड़ रुपए बचे हैं। और ये हमारे कर्मचारी हो, हमारे व्यापारी हो, छोटे दुकानदार हो, इनके लिए बहुत बड़ी राहत का काम है। साथियों, ये केंद्र की भाजपा के सरकार की नीतियां हैं जिसकी वजह से आज आपके मोबाइल का बिल भी कम आ रहा है। कभी आपको मालूम है पहले मोबाइल का कितना बिल देते थे आप? सब भूल गए। अब ये भूल जाओगे तो कैसे चलेगा भाई? जरा पुराना हिसाब किताब निकाल दीजिए। दो हज़ार चौदह के पहले आपके पास अगर मोबाइल फोन था तो मोबाइल का बिल कितना आता था वो जरा देख लीजिए। Congress सरकार के समय में आप जितना मोबाइल डेटा खर्च करते थे, आज अगर डेटा की कीमत वही होती, दो हज़ार चौदह में जो दाम ले देने पड़ते थे, आज अगर वही होता ना, तो हर महीने सिर्फ मोबाइल खर्च में आपको पांच हजार रुपया अधिक खर्च करना पड़ता। अभी आपका हर महीने पांच हजार रुपया बचा कि नहीं बचा? जरा जोर से बोलो ना, पैसा बचा यार, मारवाड़ी हो। पांच हजार रुपया बचा कि नहीं बचा? आज एक घर में तीन या चार मोबाइल होते हैं तो कितना रुपया बचा? कितना रुपया बचा? ये मोदी का काम करने का तरीका है।
अनेक परिवार है। अब आप देखिए कि मध्यम वर्ग का परिवार हो, कोई गरीबी से लड़कर के बाहर आया हुआ, नया नया मध्यम वर्ग में आया है, लेकिन परिवार में बुजुर्ग माँ बाप हो और मान लीजिए एक डायबिटीज जैसी बीमारी आ गई, तो उसको हर महीने जो दवाई लेनी पड़ती है ना, हजार दो हजार रुपया का अतिरिक्त खर्चा हो जाता है। होता है कि नहीं होता है? लेकिन हमने स्थान स्थान पर प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र खोले, 80% डिस्काउंट। कितना? जरा बोलिए ना भैया, 80% डिस्काउंट। कितना? 80% डिस्काउंट। ये माताओं बहनों को पूछना डिस्काउंट क्या होता है। दिवाली में साड़ी की दुकान पे जाएं और कोई बड़ा बोर्ड लगा दे कि 10% डिस्काउंट, तो वो साड़ी कहां वहां खरीदने जाती है, क्योंकि डिस्काउंट हमारे देश में बहुत चलता है, लेकिन कोई 10% 20% से ज्यादा डिस्काउंट देता नहीं है। ये आपका बेटा दवाइयों में 80% डिस्काउंट, ताकि मध्यम वर्ग के परिवार में डायबिटीज की दवाई लानी पड़े तो जो दवाई उसको 2000 रुपये में लानी पड़ती थी वो उसको 10% 20% में मिल जाती है भाई, उसका 80% पैसा बच जाता है। मेरे परिवारजनों, कोरोना का ही संकट काल में दुनिया का सबसे बड़ा मुफ्त राशन देने का अभियान हमने शुरू किया। आप जानते हैं कितनी भयंकर बीमारी आई थी, मौत मंडरा रहा था, दुनिया भर में अस्पतालों से खबरें मतलब डेड बॉडी के ढेर सुन दिखाई देते थे। पूरे देश चारों तरफ मौत का आतंक छाया हुआ था कि नहीं था? कोविड ने डरा दिया था कि नहीं डरा दिया था? कब घर में मौत आकर के दरवाजे पर खटखटाएगी, डर लगता था कि नहीं लगता था? बेटा भी मां की सेवा के लिए उसके कमरे में नहीं जा पाता था, मां भी बेटे की सेवा नहीं कर पाती थी। हर किसी को लगता था कहीं कोरोना हो जाए। और उस समय बाहर भी सारा काम बंद हो गया था, लोग भी अपने अपने घर वापस चले आए थे। तब ये आपका बेटा सोता नहीं था, ये आपका बेटा दिन रात जागता था। और तब मैंने तय किया था कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, कितनी ही मुसीबत क्यों ना आए, खजाना खाली क्यों ना हो जाए, लेकिन किसी भी घर का चूल्हा बुझने नहीं दूंगा।
किसी गरीब मां को आंसू बहाने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ेगा, कोई बेटा भूख से नहीं सोएगा। मुझे बताइए, हम तो Rajasthan के लोग हैं, पानी की एक प्याऊ भी कर देना तो भी लोग कहते हैं पुण्य का काम किया। कहते कि नहीं कहते हैं? आज भी लाखा बंजारा को याद करते हैं कि नहीं करते हैं? और किसी को थाली भर दें, संकट के समय भी उसको मुफ्त में खाना मिल जाए तो आशीर्वाद देता है कि नहीं देता है? आशीर्वाद देता है कि नहीं देता है? पुण्य मिलता है कि नहीं मिलता है? ये काम पुण्य का किया है कि नहीं किया है? ये पुण्य किसको मिलता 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 है? यही तो गलती हो जाती है। ये पुण्य मोदी को नहीं मिलता है, ये पुण्य आपको मिलता है, क्योंकि आपने एक वोट देकर के मोदी को बिठाया है। ये वोट देने का पुण्य आपने किया है, इसलिए पुण्य आप कमा रहे हैं। ये पुण्य जो जमा हो रहा है ना आपका, वो एक वोट की ताकत है जिसके कारण पुण्य जमा हो रहा है। आज दिसंबर महीने में योजना पूरी होने वाली थी, लेकिन ये पुण्य का काम है, पवित्र काम है, हर किसी की थाली में रोटी पहुंचाने का काम है। और इसलिए इस बाप के बेटे ने संकल्प किया है, निर्णय किया है, मन बना लिया है कि दिसंबर में ये योजना पूरी नहीं होने दूंगा, उसे पांच साल और आगे बढ़ाऊंगा। लेकिन Congress के भ्रष्ट लोगों ने इसमें भी भ्रष्टाचार का मौका खोज लिया। मेरे परिवारजनों, Rajasthan सरकार की लूट का एक और उदाहरण पेट्रोल की कीमत है। आप देखिए Rajasthan के अड़ोस पड़ोस के राज्य, Rajasthan का पड़ोसी यूपी है, Rajasthan का पड़ोसी हरियाणा है, Rajasthan का पड़ोसी गुजरात है, वहां भाजपा की सरकारें हैं, वहां पेट्रोल सत्तानवे रुपये प्रति लीटर मिलता है, सत्तानवे। लेकिन Congress की Rajasthan सरकार गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा से बारह तेरह रुपया पेट्रोल एक एक लीटर का ज्यादा लेती है, महंगा पेट्रोल बेचती है और कटकी कंपनी चलाती है, और इसके कारण Rajasthan में लगातार कीमतें बढ़ रही है।
मैं आज Rajasthan को वादा करता हूं, मैं गारंटी देता हूं, तीन दिसंबर के बाद भाजपा सरकार बनेगी तो उसके बाद पेट्रोल डीजल की कीमतों की समीक्षा की जाएगी। इससे गरीब और middle class परिवारों को बहुत राहत मिलेगी।